बावल कस्बे में स्थित एक ईंट भट्टे पर एक युवक की हत्या कर दी गई। मृतक का शव भट्टे पर स्थित एक कमरे में खून से लथपथ बरामद हुआ है। मृतक का अपने ही गांव के रहने वाले एक साथी के साथ छोटी होली की रात को झगड़ा हो गया था, जिसके बाद उसके साथी ने आवेश में आकर किसी तेजधार हथियार से उसकी हत्या कर दी। बावल थाना पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर आगामी कार्यवाही शुरू कर दी है। मिली जानकारी के अनुसार उत्तर प्रदेश के बांदा जिले का रहने वाला नंदी 22 साल का पिछले दो महीने से बावल के गांव रसियावास में स्थित एक ईंट भट्टे पर काम करने वाले अपने ही गांव के एक युवक के साथ रविवार की रात को नंदी का किसी बात को लेकर झगड़ा हो गया। पुलिस के मुताबिक दोनों ने शराब का सेवन किया हुआ था। सोमवार की आज सुबह नंदी का शव भट्टे पर स्थित कमरे में खून से लथपथ मिला है। मृतक नंदी के शरीर पर तेजधार हथियार के घाव मिले हैं। सूचना के बाद मौके पर बावल डीएसपी नरेंद्र सांगवान व बावल थाना थाना प्रभारी लाजपत व अन्य पुलिसकर्मी पहुंचे। पुलिस ने शव को कब्जे में लेने के बाद आगामी कार्यवाही के लिए बावल के नागरिक अस्पताल के शव गृह में रखवा दिया है। बावल थाना प्रभारी ने बताया कि उत्तर प्रदेश के बांदा जिले के थाना बिसंडा के अंतर्गत गांव ऊना के रहने वाले दोनों श्रमिक यहां रहकर ईंट भट्टे पर कार्य करते थे, लेकिन गत रात्रि को इन दोनों में किसी बात को लेकर आपसी में झगड़ा हो गया। आरोपी ने घटना को अंजाम देने के बाद मौके से फरार हो गया। आरोपी की पहचान मृतक नंदी के ही गांव ऊना के ही रहने वाले अजय के रूप में हुई है। पुलिस अभी आरोपी को पकड़ने में दबिश दे रही है। खबर लिखे जाने तक आरोपी पुलिस की पकड़ से बाहर है। बावल थाना पुलिस ने मृतक के परिवार को सूचित कर दिया है। परिवारजन के आने के बाद पोस्टमार्टम की कार्यवाही की जाएगी।